Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शेखर, आ गया हूं एक और नई वीडियो लेकर। दोस्तों आज है एक फरवरी और उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड ने दोस्तों एक नया भर्ती विज्ञापन यहां पर जारी किया है। जैसे दोस्तों यूके ट्रिपल एस सी भर्ती करता है, जैसे दोस्तों यूकेपीएससी भर्ती करता है, उसी प्रकार दोस्तों उत्तराखंड में चिकित्सा से संबंधित दोस्तों जो भी भर्ती होती हैं, मेडिकल लाइन वाली दोस्तों जो भी भर्ती होती है, उन्हें दोस्तों करता है उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड। तो दोस्तों तीन सौ इक्यानबे पदों पर दोस्तों विज्ञापन निकला है स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला परीक्षा 2024। चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग उत्तराखंड में समूह ग के अंतर्गत स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला के रिक्त तीन सौ इक्यानबे पदों हेतु विज्ञापन। दोस्तों विज्ञापन आज ही निकला है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया दोस्तों इसके लिए 13 फरवरी 2024 से शुरू होगी और 4 मार्च तक दोस्तों इसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। जिले वाइज दोस्तों ये भर्ती निकली है, तीन सौ इक्यानबे पद हैं, 2000 ग्रेड पे की ये जॉब है। जर्नल के लिए दो सौ निन्यानबे पद हैं और बाकी आप पूरा यहाँ पर देख सकते हैं। महिलाओं के लिए भर्ती है स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला, तीन सौ इक्यानबे पद हैं। और अल्मोड़ा में देखिए कुल यहाँ पर 43 पद हैं, बागेश्वर में 13 पद हैं और देहरादून में सत्तावन पद हैं। दोस्तों पूरा दिया हुआ है। दोस्तों जो विज्ञापन है तुरंत दोस्तों मैं शेयर कर रहा हूं टेलीग्राम चैनल पर। दोस्तों टेलीग्राम पर सर्च कीजिए शिखर Study Point. तो टेलीग्राम पर दोस्तों आपको सर्च करना है शिखर Study Point. दोस्तों लगभग वहां पर सत्ताईस हजार अभ्यर्थी जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं। दोस्तों आप भी विज्ञापन का भली भांति अध्ययन कर लीजिएगा। तो तीन सौ इक्यानबे पदों पर दोस्तों यहाँ पर भर्ती विज्ञापन निकल गया है। सबसे ज्यादा पद दोस्तों पौड़ी गढ़वाल में है। जिले वाइज दोस्तों ये भर्ती यहाँ पर निकली है। तीन सौ इक्यानबे पद हैं। अराजपत्रित अंशदायी पेंशन युक्त 2000 ग्रेड पे की ये जॉब है। शुरुआत में सैलरी तीस हजार पार बनेगी, तीस से तैंतीस हजार के बीच में। शैक्षिक अर्हता देख लेते हैं यहाँ पर। अभ्यर्थी द्वारा भारतीय नर्सिंग परिषद नई दिल्ली द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षिक योग्यता एवं उक्त के अनुरूप बेसिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला प्रशिक्षण कोर्स, जिसमें छह माह का प्रसव प्रशिक्षण सम्मिलित है, सफलतापूर्वक किया हो। और इसके अलावा अभ्यर्थी उत्तराखंड नर्सेस एवं मिडवाइफ्स काउंसिल में समय के रूप में पंजीकृत हो। तो ये दोनों चीजें होनी चाहिए, दोनों यहाँ पर अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं हैं, तो ये यहाँ पर होनी चाहिए। अधिमानी अर्हता है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई जरूरत नहीं है। अभ्यर्थी के पास देखिए दोस्तों यहाँ पर ये रेड कलर में लिखा हुआ है, यानी कि ये अति आवश्यक है। अभ्यर्थी के पास Uttarakhand nurses and midwives council Dehradun में ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक स्थायी नवीनीकृत पंजीकरण प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि के पश्चात जारी किए गए प्रमाण पत्र मान्य नहीं होंगे। दोस्तों, आयु सीमा की गणना जो है 1 जुलाई 2023 से यहाँ पर होगी। 18 से लेकर 42 साल तक सभी अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। केवल महिला अभ्यर्थियों के लिए भर्ती है, 5 साल की छूट मिलेगी S C, S T, OBC को। तो महिलाओं के लिए भर्ती यहाँ पर निकली है, तीन सौ इक्यानबे पद इसमें शामिल हैं। और UK triple S C, UK PSC में दोस्तों नई भर्तियां यहाँ पर निकलने वाली हैं। तो डिस्ट्रिक्ट कोड दोस्तों यहाँ पर दिए हुए हैं, तेरह जनपदों के दोस्तों यहाँ पर तेरह कोड यहाँ पर दिए हुए हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन दोस्तों होंगे आपके तेरह फरवरी से, तेरह फरवरी से। ऑनलाइन आवेदन करने के दोस्तों आपको जाना है W W dot U K M S S B O R G dot पर दोस्तों आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जाना है। महिलाओं के लिए भर्ती है। बाकी यहाँ पर दोस्तों शुल्क आप देख सकते हैं तीन सौ रुपये जनरल के लिए, बाकी यहाँ पर पूरा <coughs> दिया हुआ है। तुरंत दोस्तों मैं इस विज्ञापन को शेयर कर रहा हूं टेलीग्राम चैनल पर। और यहाँ पर दोस्तों पेपर इस तरह का दोस्तों कुछ होगा शायद नहीं, पेपर दोस्तों जहाँ तक पेपर इसमें नहीं होता है। और अभिलेख सत्यापन दोस्तों मई जून 2024 में किया जाना प्रस्तावित है। जैसे ही दोस्तों अभिलेख सत्यापन के बारे में जो जानकारी आएगी दोस्तों तुरंत आपको बता दिया जाएगा। पेपर दोस्तों इसमें नहीं होता है। मई जून 2000, मई या जून दोस्तों, मई में दोस्तों सूचना आ जाएगी दोस्तों, जारी किया जाएगा उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा। तो महिलाओं के लिए केवल भर्ती है। तो दोस्तों ये आप पर देख सकते हैं ऊर्ध्वाधर आरक्षण का दोस्तों यहाँ पर विवरण भी दिया गया है। सभी जनपदों का, तेरह जनपदों का तीन सौ इक्यानवे पद यहाँ पर टोटल हैं। और आयु सीमा की गणना दोस्तों एक जुलाई 2023 से होनी है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला का पद शत प्रतिशत महिला अभ्यर्थियों के द्वारा भरे जाने के कारण उक्त तालिका में उत्तराखंड महिला हेतु क्षैतिज आरक्षण की गणना नहीं की गई है। दोस्तों नहीं इसमें पेपर होता है, सीधे दोस्तों इसमें यहाँ पर मिल जाएगी नौकरी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन करते समय स्नातक डिप्लोमा के अंकों में कुल अंकों का योग अंकन करें जितना उनके द्वारा सभी सेमेस्टर में प्राप्त किया गया हो। अभ्यर्थी कृपया भली भांति चेक कर लें कि आवेदन पत्र में अपनी स्वास्थ्य कार्यकर्ता प्रशिक्षण कोर्स के समस्त सेमेस्टर वर्ष के कुल अंकों की प्रविष्टि तथा उत्तीर्ण वर्ष को अंकित करें। यदि किसी अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में स्नातक डिप्लोमा के प्रत्येक वर्ष के अंकों की प्रविष्टि एवं योग अंकित नहीं किया जाता है तो इससे आवेदन पत्र को निरस्त कर दिया जाएगा। अभ्यर्थियों को यह भी निर्देशित किया जाता है कि उनके प्रशिक्षण कोर्स के कुल अंकों तथा उत्तीर्ण वर्ष के आधार पर ही उन्हें अभिलेख सत्यापित सत्यापन कार्यक्रम में सम्मिलित किया जाएगा। अभिलेखों के सत्यापन के उपरांत ही अंतिम चयन परिणाम घोषित किया जाएगा। यानी कि दोस्तों पेपर इसमें नहीं होता है, वही मेरिट के आधार पर इसमें चयन होता है। तीन सौ इक्यानबे पद हैं और कंपटीशन दोस्तों बहुत कम यहाँ पर रहता है। दोस्तों UK triple S C, UK PSC की तरफ दोस्तों यहाँ पर मारामारी दोस्तों नहीं होती है।
यहाँ दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि दोस्तों जो UKMSSSB दोस्तों जो चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड वाली भर्ती हैं, कई पद दोस्तों यहाँ पर खाली रह जाते हैं क्योंकि योग्य उम्मीदवार यहाँ पर मिल ही नहीं पाते हैं। दोस्तों ये थी आज की जानकारी, मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। Thank you friend, thank you so much.